नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। 8 नवंबर को Chandra Grahan, छह राशियाँ होंगी करोड़पति, छह राशियाँ होंगी कंगाल। दोस्तों, साल 2022 का दूसरा Chandra Grahan लगने जा रहा है, जो कार्तिक महीने की पूर्णिमा को रहेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ होंगी, तो वहीं दो ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे। ये Chandra Grahan काफी भयंकर और प्रभावशाली रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को पड़ने वाला Chandra Grahan सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से छह राशियाँ ऐसी हैं जो काफी भाग्यशाली रहेंगी। इनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, ये मालामाल होने वाली हैं। तो वहीं छह राशियाँ ऐसी हैं जो कंगाल हो सकती हैं, इन्हें सावधानी बरतने की जरूरत है। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफी ज्यादा प्रभाव पड़ेगा, जैसे तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएँ हो सकती हैं। दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को पड़ने वाला Chandra Grahan, इसका सही समय और सूतक काल, इसके अलावा कौन-कौन सी भाग्यशाली रहेंगी राशियां, किस प्रकार का प्रभाव इन सभी राशियों पर पड़ेगा, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। साथ ही भारत के कौन-कौन से हिस्सों में दिखाई देगा और किन-किन देशों में दिखाई देगा, ग्रहण काल का सूतक काल व समय, ग्रहण काल में बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएँगे। इसके साथ ही उन सभी शुभ कार्यों के बारे में भी बताएँगे, क्योंकि ग्रहण काल के दौरान आपको जो करने चाहिए और अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। आपके जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को लगने वाला साल 2022 का ये दूसरा Chandra Grahan ये कार्तिक महीने की पूर्णिमा तिथि को लगेगा। दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखेगा। आपसे विनम्र निवेदन है कि उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर हो सके तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें। दोस्तों, ये ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा, इसलिए इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा और सूतक काल भी मान्य होगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब चाहे Chandra Grahan हो या फिर सूर्य ग्रहण हो, जब दिखाई देता है तो उसका सूतक काल मान्य होता है। दोस्तों, यह Chandra Grahan का असर यानी कुछ राशियों पर शुभ और कुछ राशियों पर अशुभ देखा जाएगा। आपको बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को पड़ने वाला Chandra Grahan साल 2022 का ये दूसरा Chandra Grahan है। ये भारत समेत अमेरिका, अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड, उत्तरी दक्षिणी America, Canada, Alaska, New Zealand, Australia, Indonesia, Malaysia, Thailand, Myanmar, Japan, Korea, चीन, मंगोलिया, रूस, Kazakhstan, Pakistan, Afghanistan, Iran, Sweden, Europe के कुछ हिस्सों में, दक्षिण अफ्रीका के कुछ हिस्सों में, एशिया के पूर्वी पश्चिमी इलाकों में देखा जाएगा। साथ ही भारत में भी यह दिखाई देगा।
दोस्तों, अब बात करते हैं सूतक काल और ग्रहण काल के समय के बारे में। तो दोस्तों, बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को ये जो Chandra Grahan लगने जा रहा है, ये दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से शुरू होगा और शाम छह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। लगभग तीन घंटे चालीस मिनट इसकी अवधि होगी। दोस्तों, सूतक काल ग्रहण लगने के नौ घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा, क्योंकि Chandra Grahan में सूतक काल ग्रहण लगने के नौ घंटे पहले ही शुरू हो जाता है। इस प्रकार से तकरीबन सुबह पाँच बजे से ही सूतक काल लग जाएगा। सूतक काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं और ग्रहण काल के समय खासकर गर्भवती महिलाओं को बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि बड़े बूढ़े बच्चों को छोड़ करके किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। खान पीन की पदार्थों पर तुलसी दल जरूर रख देनी चाहिए। सूतक काल के दौरान और ग्रहण काल के दौरान किसी भी प्रकार के गर्भवती महिलाओं को चाकू, सुई, सब्जी, फल आदि नहीं काटने चाहिए, वर्जित है। ग्रहण काल में सोना और भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये Chandra Grahan काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसमें सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। दोस्तों, इसका असर सभी राशियों पर देखा जा सकता है। दोस्तों, ग्रहण काल के समय जरूरतमंद यानी ग्रहण काल जब समाप्त हो जाए तो जरूरतमंद लोगों को दान अवश्य करें, शुभ माना जाता है। कोई भी शुभ कार्य ना करें, ग्रंथों के अनुसार पूजा पाठ ना करें, लेकिन देवी देवताओं की मूर्ति को ना छुएं, लेकिन आपको इस समय उनके मंत्रों का जाप करें, जैसे कि ओम सूर्यदेवाय नमः, ओम सोम चंद्रमा, ओम चंद्र देवाय नमः, ओम यानी गायत्री मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय का जाप करें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। इस दौरान अगर आप ऐसा करते हैं तो आप इस ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचे रहेंगे। दोस्तों, तुलसी का दल भी जरूर सेवन करें। खासकर गर्भवती महिलाओं को सोना बाहर नहीं निकलना चाहिए, गर्भवती महिलाएं बाहर बिल्कुल ना निकलें और गर्भवती महिलाओं को अपने घर पर ही अंदर रहना चाहिए। और ग्रहण काल के समय विशेष करके खिड़की दरवाजे बंद कर लें जहां गर्भवती महिलाएं हैं। और जब ग्रहण काल समाप्त हो जाए तो गर्भवती महिलाएं पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें, नहाने के पानी में गंगा जल डालकर नहाएं और फिर दान यथासंभव अनुसार जरूर करें। और ग्रहण काल के दरमियान गर्भवती महिलाओं को विशेषकर यानी ये कार्य करना है, जैसे कि आपको कोई धार्मिक पुस्तक का पाठ करना है, मंत्रों का जाप जरूर करें। दोस्तों, साल 2022 का ये लगने वाला दूसरा जो Chandra Grahan, ये आपके जीवन में काफ़ी इफेक्ट डालने वाला है। आपके जीवन में पैसे से जुड़े, धन से जुड़े कोई भी समस्या उनसे छुटकारा दिलाने वाला है। परंतु ये हमारे देश में कई प्रकार के अशुभ प्रभाव इकट्ठा कर रहा है, कई प्रकार के मुसीबतें ला रहा है। दोस्तों, चलिए आप जान लेते हैं एक एक करके सभी राशियों का हाल। सबसे पहले जानते हैं यह कौन सी भाग्यशाली राशियां रहेंगी जो करोड़पति बनने वाली हैं। इसके बाद जानेंगे उन सभी छह राशि का हाल जो इस Chandra Grahan में कंगाल यानी कि जिनको सावधानी बरतने की जरूरत है। तो दोस्तों, सबसे पहले करोड़पति राशि की बात करें तो दोस्तों बता दें कि ये भी जानकारी दे दे कि ये जो Chandra Grahan लगेगा ये मेष राशि में रहेगा, भरणी नक्षत्र में रहेगा, इसलिए मेष और भरणी नक्षत्र के जातकों को बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहली खुशनसीब और भाग्यशाली जो राशि है वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाएगी। व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, अधूरे कार्यों को पूरा करने का प्रयास करेंगे, नए अवसर आपको मिलेंगे, जॉब के लिए किए गए प्रयास आपको सफलता दिलाएंगे। साथ ही साथ आपको सामाजिक स्थिति मजबूत रहेगी, लोकप्रियता बढ़ेगी, आपके प्रति आपका उल्लास खुशियां प्राप्त होंगी। अगली जो राशि आती है दोस्त बता दें वो यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सफलता मिल सकती है, आपको धन दौलत की प्राप्ति होगी, कई प्रकार के शुभ कार्य करने की कोशिश कर सकते हैं, आपकी कोशिशें रंग ला सकेगी, आपको अपने कार्य क्षेत्र में कार्यस्थल पर नई जिम्मेदारियां मिल सकती है, आपकी प्रशंसा होगी, आप अपने पुराने मित्रों से फिर से मेल मिलाप कर सकेंगे, आपको अपने आप को स्थापित करने में सफल रहेंगे। अब अगली राशि आती है जो करोड़पति बनने वाली है, वो है यहाँ पर कन्या राशि। बैंक से लोन मिल सकता है, स्वास्थ्य बेहतर होगा। इसमें विशेष तौर पर ख्याल रखिएगा अपने स्वास्थ्य का, अचानक से धन के नए स्रोत सामने आ सकते हैं। जमीन जायदाद के मामले में फैसला आपके पक्ष में आएगा। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहने वाली है। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों का पराक्रम बढ़ेगा और महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करने का मौका भी मिलेगा और इसमें आपको कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेंगे, यानी लाभ के योग बनेंगे। कन्या राशि को विशेष सफलता प्राप्त होगी। साथ ही इसमें जरूरत पड़ने पर धन इनकम आय बढ़ेगी, अचानक धन का लाभ होता हुआ नजर आएगा। आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगी। प्रेम संबंध में मजबूत, मजबूती और मधुरता बनी रहेगी। कार्यस्थल पर लाभ होगा और अगर कार्यस्थल पर चल रहा विवाद वो भी खत्म होगा। साथ ही ये आपके लिए Chandra Grahan बहुत ही शुभ रहेगा, नए अवसर आपको दिलाने दिला कर रहेगा, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सजग रहने की जरूरत है। अगली राशि है दोस्तों बता दें सिंह राशि। सिंह राशि के आपको बता दें कि इस समय सावधान रहने की जरूरत है। सोच विचार कर पैसा लगाएं और कहीं किसी को भी आप यानी कि उधार कर्जा ना दें। किसी आदमी से मनमुटाव हो सकता है, आपके रिश्ते टूट सकते हैं, परिवार के लोगों पर भी ध्यान आपका बढ़ सकता है, परिवार की जिम्मेदारियां सोच यानी बढ़ सकती हैं। आपके वित्तीय मामले पर इसका असर जरूर देखने को मिलेगा इस Chandra Grahan का। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। प्रयास जरूर करिए, कई प्रकार की दिक्कतें भी आ सकती है, सावधानी को लेकर काम करें। अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि यह Chandra Grahan आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है, महत्वपूर्ण लाभ मिलेगा, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, वरिष्ठ लोगों से मुलाकात कर सकते हैं, प्रोफेशनल लोगों से संबंध आपके मधुर बने रहेंगे, जरूरत पड़ने पर आपका लाभ एक अपनों के साथ मिलेगा। साथ ही पूजा पाठ में आपका ध्यान रहेगा, अधिक से अधिक धन लाभ के योग बनेंगे, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति में लाभ होगा, कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होंगी।
कोई अच्छे कार्य का प्रारंभ कर सकते हैं, किसी नए कार्य की शुभारंभ करेंगे। अब अगली जो राशि है, जो छठवीं, जो करोड़पति बनने वाली है, वो है यहाँ पर दोस्तों तुला राशि। तुला राशि के आपको बता दें कि अब आप इस बार के Chandra Grahan में करोड़पति बनेंगे, क्योंकि कई प्रकार के विशेष लाभ और योग बन रहे हैं। जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे, इनकम आय में वृद्धि होगी, ज़्यादा से ज़्यादा धन लाभ होता हुआ नजर आएगा। अगर कोई कार्य रुका हुआ था, पेंडिंग था, उसे पूरा कर सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए काफ़ी विशेष रहेगा, धन संपत्ति में लाभ होगा, कार्यों में चली आ रही परेशानी दूर होगी, लगातार आमदनी बढ़ सकती है। जो कुछ कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। आमदनी के स्रोत बढ़ सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त होगा। इसमें मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी के साथ संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे। लगातार प्रयास करेंगे तो सफलता कदम चूमती चली जाएगी। बता दें कि इसमें प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी और आपका अगर कहीं पैसा रुका हुआ था, फंसा हुआ था, वापस मिलता नजर आएगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होंगे। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति का तेजी से लाभ मिलेगा। कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर हो जाएगी। कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। लोन के लिए अप्लाई करें तो विशेष लाभ होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं उन राशियों का जो कि इस बार के Chandra Grahan में कंगाल होने वाली हैं, जिन्हें विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। तो दोस्तों, सबसे पहली जो राशि आएगी वो है मेष राशि। आपकी राशि पर यह Chandra Grahan लगेगा तो बहुत सावधानी बरतें। किसी को उधार कर्जा न दें, लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखें और आपको विवादों से दूरी बनाए रखने की ज़रूरत है। यानी कि मेष राशि के साथ साथ इसमें वृश्चिक राशि के लोगों को भी सावधानी बरतनी है। खासकर आपको मकर राशि के जातकों आपको भी थोड़ी सावधानी बरतनी है, थोड़ी ध्यान रखना है, किसी के साथ लेन देन न करें। कर्क राशि के जातकों आपको भी सावधानी बरतनी है, किसी को आप उधार पैसा कर्ज न दें। वृषभ राशि के जातकों आपको भी सावधानी बरतने की बहुत ज़रूरत है। खासकर इस समय आप ए, किसी से मनमुटाव ना करें और किसी से लड़ाई झगड़े ना करें। जो भी काम करें सोच विचार कर करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इनमें से ये राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है और ये छह राशियां ऐसी हैं जो करोड़पति बन सकती हैं, धन से मालामाल बन सकती हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा और अगर आपको अपनी राशि का हल जानना है तो निश्चित तौर पे आपको कमेंट में ज़रूर लिखना है और साथ ही साथ चैनल को यानी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जय चंद्रदेवाय।